दोस्तों स्वागत है आपका द एग्ज़ाम पोर्टल में। कैसे चलिए आप लोगों की तैयारी? तो ये है 2021 के साल का अंतिम महीना और आज है अंतिम दिन, यानी कि 31 दिसंबर। कल से हम लोग नए साल में प्रवेश करेंगे, 2022 पहला दिन होगा। आप सबों को एडवांस में हैप्पी न्यू ईयर। तो ये साल आप लोगों के लिए एक मिला जुला रहा होगा। एग्ज़ाम्स कुछ कुछ हुए हैं, लेकिन जो बहुप्रतीक्षित एग्ज़ाम था जिसकी वजह से आप मेरे को जानते हैं और हम लोगों ने भी इस पे अपने असर से काफ़ी काम किया था, दरोगा का एग्ज़ाम। मैं टू द पॉइंट ही बात करूँगा। तो आज 26 दिसंबर को एग्ज़ाम हुए, आज हो गए हैं पाँच दिन। काफ़ी लोग उसको लेके बहुत आसान्वित थे, हम लोग भी काफ़ी आसान्वित थे, लेकिन परिणाम थोड़े से अलग रहे। आसान्वित थे, अभी भी हैं, परिणाम अलग रहे इन द सेंस कि जिन्होंने जिस हिसाब से तैयारी की थी उनका उस एक्सपेक्टेशन के हिसाब से एग्ज़ाम नहीं गया, ठीक है। तो और कहीं ना कहीं थोड़ा सा लक फैक्टर काम किया है। प्रश्नों की प्रवृत्ति को देखते हुए आयोग को तो काफ़ी लोगों ने दोषी ठहराया है, लेकिन ये एक सिंगल लोगों के लिए नहीं, सबके लिए वैसे है, तो इसमें थोड़ा सा लक फैक्टर भी काम किया है, ठीक है। तो अब देखिए काम क्या करना है। सबसे पहले तो कल परसों में पार्टी शार्टी कर लेना है, मतलब अपने तरीके से एंजॉय कर लेना। हालांकि छात्र के लिए कोई ऐसा एंजॉयमेंट नहीं होता। मुझे अभी भी याद है 2014 के आसपास, 2014 में जब हम लोग मुखर्जी नगर में मैं था, तो उस साल इकतीस, जब यार जॉब नहीं लगता है तो घर थोड़ी जाते हैं, घर जाने पे भी अच्छा नहीं लगता, बोले खाली बाबू माई के पैसा एकदम उड़ावत बा, नौकरी फल कब लेबा, ये वाला सवाल रहता है। तो काफ़ी लोग यहीं पे होंगे, पटना में होंगे, मुखर्जी नगर में होंगे। तो उस टाइम मुखर्जी नगर में, वजीराबाद में और फिर गांधी विहार में और मेन मुखर्जी नगर, नेहरू विहार वगैरह में पैसे कोई लाइब्रेरी वाले होते हैं तो पैसे लेके या फिर कोचिंग वाले तो अपना कुछ करके अरेंजमेंट करते हैं, जहाँ पे वहाँ के छात्रों को या फिर वो को कुछ धूम धड़ाका वगैरह। अब तो इस पर सब कुछ बंद है, लेकिन उस टाइम धूम धड़ाका, रात में बारह बजेगा तो केक कटेगा, तो हम लोग भी उसी में किसी तरह घुस जाते थे। लेकिन मतलब कहने का सेंस है कि फिर उस दिन एक जनवरी को बड़ा ख़राब लगता था कि कोई पढ़ने के मूड में नहीं रहता था। वहाँ भी माहौल ऐसा होता है ना, फेस्टिवल वगैरह हो या फिर ऐसा कोई दिन, तो आपका मूड नहीं करेगा पढ़ने का, तो ऐसा ही होता था। लेकिन एक तारीख तुरंत ही बीत जाता है, घर पे इतना वैसा कुछ खास होता नहीं है, जॉब लगता नहीं है, पैसे पॉकेट में होते नहीं ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा, थोड़ा बहुत तो होता ही है। तो ये ऐसे ही है, कल भर आप इंजॉय कीजिए अपने तरीके से, जो लोग जहाँ हैं पार्टी शार्टी कीजिए, मूवी वगैरह देखिए, फिर जो भी कर सकते हैं। दो या तीन तारीख से आपको अब आगे की तैयारी में लग जाना है। सबसे पहले तो उन लोगों के लिए जो कट ऑफ को लेके फिर से बार बार सवाल कर रहे थे। देखिए जो हम लोगों ने कट ऑफ का रेंज बताया था, एक सामान्य रेंज वही है, उसके आसपास ही होना चाहिए। एक आध मार्क्स कम होंगे तो दो तीन मार्क्स ज़्यादा कुछ भी हो सकता है, लेकिन यदि आप बाउंड्री लाइन पे हैं, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये क्वालिफाइंग है, क्वालिफाइंग नेचर में है और छः लाख लोगों ने एग्जाम दिया था तो कंपटीशन दो लाख लोगों में है, दो लाख में से वन फोर्थ यानी कि प्रोबेबिलिटी आपका ट्वेंटी फाइव प्रतिशत है, मतलब एक चार में एक का प्रोबेबिलिटी है। तो वैसे में यदि आप कट ऑफ का इंतजार करके यदि आप बाउंड्री लाइन पे हैं तो भी, यदि आप बहुत पीछे हैं तो ग्रुप डी NTPC मेंस वगैरह होने वाला है। बाकी सुन रहा हूँ कि बिहार एसएससी का जो वैकेंसी है शायद कुछ का नोटिफिकेशन किसी वेबसाइट ने निकाल भी दिया है, लेकिन आए ऐसा माना जा रहा है, भले पिछला वाला वैकेंसी क्लियर ना हो लेकिन कुछ वैकेंसी आ सकती है। तो ये तो हो गई पहली बात। लेकिन जो बाउंड्री लाइन वाले हैं या ऊपर वाले हैं जो रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, मान लीजिए कि आपका एक नंबर से नहीं होता है तो चलिए नहीं होता है तो आपके दो महीने का मतलब हमको लग रहा है कि 40 से 50 दिन लगेंगे रिजल्ट में, 40 दिन तो लगना चाहिए, फरवरी के में कभी ना कभी रिजल्ट आएगा। तो इस 40 दिन में आप इंतज़ार करेंगे कि हमको रिजल्ट चाहिए, रिजल्ट चाहिए। काफ़ी लोगों के मेरे पास फ़ोन आए, मतलब लगभग पचास साठ लोग लोगों के फ़ोन आए या मैसेज वगैरह मिला के कि इतना हो रहा है, क्या मैं बाउंड्री लाइन पे हूँ, मुझे पता है, ऐसा लग रहा है। यदि आपको पता है और आप बाउंड्री लाइन पे हैं तो आप सोच रहे हैं कि मुझे तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, तो आपको तैयारी इसलिए करनी चाहिए कि ये क्वालिफाइंग है। और यदि आपका गल, देखिए हम लोगों ने आंसर की रिलीज किया था, सब लोगों ने किया था, हमें भी लगता है कि हमारे आंसर की में कम से कम तीन चार गलतियां हो सकती है, मैं ये स्वीकार करता हूँ। अब ये इसलिए वेरी करता है कि अलग अलग सोर्सों से अलग अलग दिया हुआ है, लेकिन आयोग उसमें क्या मानता है क्या नहीं मानता है आपको समझना पड़ेगा। और शायद सबसे अच्छी बात है कि आंसर की भी रिलीज होने वाला है, तो आंसर की रिलीज होता है और आप एक दो नंबर के चलते अंदर हो जाते हैं जैसा आपको लगता है, लेकिन इस टाइम में आप अब अभी भी देख रहे हैं लोग आंसर की के बारे में चर्चा कर रहे हैं कि ऐसा हुआ ये हुआ। हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पे भी देखते हैं कि बच्चे हमेशा ये वाला कि अब घटक होगा कि स्प्रे फ्रीजिंग होगा कि प्रश्न वाला जो प्रश्नकाल वाला था, ये तीन चार तीन चार प्रश्न ऐसे हैं जो कि आयोग के ऊपर छोड़ दीजिए, अनेक सोर्स से अनेक तो अनेक सोर्स से आपको अनेक आंसर मिलेंगे, तो आप परेशान रहोगे, आपके आप अपने हिसाब से सोर्स खोजोगे, दू, दूसरों को दिखाओगे। काफ़ी लोग मेरे पास भी मैसेज भेज रहे हैं कि सर ये अब घटक नहीं होगा उत्पादक होगा। चलिए मान सकते हैं कि अब घटक नहीं उत्पादक होगा, मुझे भी ऐसा लग रहा है। बाकी जिन्होंने उत्पाद अपघटक लगाया है वो अपने पक्ष में सबूत ले आ रहे हैं, जो प्रश्नकाल वाला फर्स्ट सेकंड लगाया वो ले आ रहे हैं, और स्प्रे वाले के तो हर जगह से चारों आंसर दिए। तो हम लोग भी मान सकते हैं कि हमारा चार आंसर वेरी कर सकता है, लेकिन यदि ये आंसर आपके पक्ष में चला गया तो आप उस समय कंपटीशन में कितना पिछड़ जाओगे। यदि एक जान लीजिए कि बीपीएससी, सीडीपीओ, बिहार एसएससी हो सकता आने वाला हो, ग्रुप डी, ntpc मेंस और दरोगा मेंस, इनका सिलेबस 80 टू 90 परसेंट तो इक्वल ही है ना। यदि आपका यहाँ नहीं होता है तो आपके लिए तो ये प्लस पॉइंट हो जाएगा कि चलो हम ग्रुप डी में इसको भुना लेंगे, यदि आप पढ़िएगा तब।
काफ़ी लोगों का मैसेज है कि दरोगा बनना मेरा सपना है, मैं यहाँ ऐसे कर रहा हूँ। तो भाई साहब इस सपने के लिए और दो महीना एक महीना जब तक रिजल्ट नहीं आता है आप पढ़ लीजिए ना। यदि आपका गलती से भी प्रीलिम्स हो जाता है तो मेंस जो कि जिसके मार्क्स एग्जाम में गिने जाएंगे, जिसके पॉइंट जीरो पॉइंट फोर से बहुत लड़के फेल हुए हैं, फिर उनके कैटेगरी में आके और रोना रोओगे कि भाई इतना पढ़े थे, जब अभी नहीं पढ़ रहे हो तो फिर बाद में पढ़ोगे तो पीछे रह ही जाओगे। इसीलिए यदि आपको लगता है कि आप कट ऑफ के आसपास हैं, बाउंड्री लाइन के पास भी हैं, हमने जो बाउंड्री लाइन खींचा है हो सकता है उससे एक दो मार्क्स वेरी करे। मैं अभी भी बता रहा हूँ, मतलब हम लोग एकदम लक्ष्मण रेखा नहीं खींच के बता रहे हैं। हम लोगों ने जो आ, आ, लोगों से राय लिया था, बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो पिछले बार फिजिकल वगैरह में छठे थे, उन लोगों से हमने राय लिया, कुछ मेरिट में छठे थे तो उनके क्या हो रहे हैं, उन लोगों से राय लेके कट ऑफ डिसाइड किया था। हो सकता है इससे एक दो ज़्यादा चला जाए, एक दो कम चला जाए, लेकिन बाउंड्री लाइन यही है और इसके यदि आसपास हैं तो आपको तैयारी बिल्कुल करना चाहिए। ये नहीं कि अब मैं तैयारी नहीं करूँगा और जब तक रिजल्ट का है हम लोग वेट कर, तो ये आपको नुकसान दिला सकता है। यदि आप तैयारी शुरू करते हैं तो आपको ग्रुप चारों पांचों एग्जाम जैसे मैंने बताया, हाँ ये है पैटर्न, हर एग्जाम में थोड़ी चेंज होगा कि अच्छा इस बार साइकोलॉजी और सोशियोलॉजी पूछ दिया तो दूसरे वाले में कोई ऐसा ही पूछेगा, हाँ थोड़ा सा स्टैंडर्ड बढ़ा सकता है। तो मेंस के लिए यदि आपको करना है तो उसमें बुक्स की संख्या बताइए बढ़ाइए। अभी भी मैं कह रहा हूँ कि आप लूसेंट क्राउन पढ़िए, घटनाचक्र पढ़िए, और यदि आप NCERT पढ़ना चाहते हैं सिक्स से ट्वेल्व का तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन अभी आप नहीं पढ़ पाइएगा। तो इससे अच्छा है कि कोई जिस्ट का यूज कीजिए, जैसे महेश बर्णवाल का NCERT सार संग्रह आता है, यदि आप पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजिए। हम लोग भी अपने ग्रुप में जो हमारा दरोगा का मेंस बैच है वो, वो उसमें हम लोग तीन या चार तारीख से स्टार्ट कर रहे हैं, तो हम लोगों ने भी उसमें बुक्स को एड ऑन किया है। अभी एक और चीज़ है जो हम लोगों ने पिछले बार ए, कुछ ए पे रह गए थे, जैसे स्पीडी कर सकते हैं। स्पीडी में कुछ ऐसे प्रश्न थे जो मतलब अलग, क्योंकि रेलवे के एग्जाम और एसएससी के एग्जाम में ऐसे फालतू फालतू प्रश्न पूछे जाते हैं जो इस बार पूछे गए थे, तो वो प्रश्न आपको स्पीडी में मिलेंगे। तो यदि आप अभी चाह रहे हैं कि हम रेलवे और इन सब का कंबाइंड स्टडी शुरू करें तो स्पीडी को आप पकड़ लीजिए। स्पीडी को पंद्रह दिन बीस दिन एक महीने में दोनों साइंस जीएस को ख़त्म कर लीजिए, मेंस में बहुत काम आएगा। करेंट अफेयर्स तो ऐसे सिलेबस में दिया हुआ नहीं है, लेकिन आपको करेंट अफेयर्स भी पढ़ना चाहिए। करेंट अफेयर्स मतलब यदि आ जाता है तो ये नहीं कहा जाएगा कि पैटर्न चेंज है, करेंट अफेयर्स सब में इंक्लूड है। हाँ इस बार पैटर्न चेंज था, लेकिन करेंट अफेयर्स पैटर्न में माना जाएगा। तो आप करेंट अफेयर्स में कंटिन्यू रहिए, क्योंकि रेलवे में, बीपीएससी वगैरह में, इन सब में तो करेंट आने ही आने हैं, तो करेंट को भी उसमें इंक्लूड कीजिए। स्पीडी को लीजिए। हम लोगों ने एक और दो, एक दो और बुक, कोई ब्लैक मैजिक का बुक बता, ब्लैक बुक करके कोई बता रहा था, एसएससी के भी प्रश्नों को करिए। एसएससी का जो प्रीवियस ईयर है किरण पब्लिकेशन का आता है, उसमें वन लाइनर फॉर्मेट में भी दिया रहता है, वन लाइन ये है, उसको आप कवर कर जाइए, क्योंकि उसके साइंस के जो प्रश्न होते हैं एसएससी के वो अल्टर पल्टर होते हैं, जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जो अभी पूछे गए थे, आप उसको कर सकते हैं।
इसके अलावा परीक्षा वाणी की पुस्तक हम लोग इस बार अपने ग्रुप में रन करेंगे, क्योंकि परीक्षा वाणी जो इलाहाबाद की हिंदी माध्यम की पुस्तकें होती हैं उनका स्टैंडर्ड बहुत हाई होता है। तो सोचा है कि हम लोगों ने इकोनॉमिक्स पे भी इस पर सोचा है थोड़ा सा काम करेंगे। लेकिन आप यदि इकोनॉमिक्स पे काम करना चाहते हैं तो महेश महेश बर्णवाल का NCERT सार संग्रह पढ़ सकते हैं, रमेश सिंह का पढ़ सकते हैं यदि आप बेहतर तरीके से पढ़ना चाहते हैं। लेकिन इतना समय नहीं मिलेगा। आप अभी भी इन चीज़ों को फॉलो कीजिए, प्रैक्टिस सेट को बढ़ा दीजिए जिसमें इकोनॉमिक्स के कुछ प्रश्न, कोई भी ऐसा बुक ले लीजिए जिसमें छोटा सा इकोनॉमिक सेक्शन हो, क्योंकि आप मेन सेगमेंट को छोड़ के अच्छा पाँच गो साइकोलॉजी से आया था, पाँच गो सोशियोलॉजी से, तो हम वही पोर्शन पढ़ेंगे, गलत रणनीति है। और मैथ और रीजनिंग के लिए आर एस अग्रवाल बुक को फॉलो कीजिए, प्रीवियस ईयर चीज़ों को फॉलो कर लीजिए। एक बहुत डेडिकेटेड वीडियो हम मैं बनाऊंगा कि मतलब क्या क्या है करना है, और हम लोग का भी ग्रुप चार तारीख से रन हो रहा है, उसमें हम लोग जो जो कराएंगे आपको बताएंगे। यदि आप चाहेंगे तो ग्रुप से जुड़ भी सकते हैं, और सेल्फ स्टडी भी करना है तो आपको उन्हीं पुस्तकों से करना है ताकि आपका रिजल्ट हो। यदि आपका रिजल्ट यहाँ पे फिर से अगले बार में मान लीजिए उन्होंने पैटर्न सेम कर दिया और आपने अल्टर पल्टर चीज़ पढ़ा तो क्या होगा। तो ये नहीं सोचना है कि भाई आयोग ऐसे चल रहा है तो हम लोग भी ऐसे चलेंगे। अभी एकदम स्ट्रेट, तो आप स्ट्रेट रास्ते पे चलिए। ग्रुप D, NTPC मेंस, दरोगा मेंस के बारे में जो जो मैंने अभी बुक्स बताई इसके बारे में एक इलेबोरेटिव वीडियो जल्द ही आएंगे। चार तारीख से हमारा बैच स्टार्ट होगा, हम लोग बताएंगे कि हम लोग क्या क्या करा रहे हैं और आप लोगों को क्या क्या करना चाहिए। और बुक्स को थोड़ा सा बढ़ाइए। देखिए जो पहले से थोड़ा पढ़े हुए थे, जो मतलब जैसे NCERT, लूसेंट और सार संग्रह या घटनाचक्र के अलावा कभी-कभी जिन्होंने पेपर पढ़ा होगा, कुछ अल्टर पल्टर बुक पढ़े होंगे, एक इसमें ना कुछ कुछ जैसे प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी थे, जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन को थोड़ा सोच समझ के लगाने के जो थे, कुछ के तो तुक्के लग गए, लेकिन कुछ दिमाग भी लगाते तो आपका लग जाता है ना। दो चार प्रश्न, मैं सबकी नहीं बात कर रहा, तो इस तरीके से करना। और जो बाउंड्री लाइन पे रहने वाले हैं, अब कटऑफ का खेला हम लोगों ने कटऑफ एक बार उस दिन दो तीन बार एक किया, एक कटऑफ सर्वे के बाद निकाला था। अब कटऑफ का एक गेम बंद है, लेकिन जो रेंज है वही है, उसी के आसपास आप लोग रह रह रहे हैं, उससे एक दो कम है या ज़्यादा वाले तो हैं तो तैयारी करिए। और बाउंड्री लाइन वाले ये मत पढ़िए, क्योंकि यदि आप पढ़ेंगे और आपका गलती से भी रिजल्ट हो गया, मतलब मैं तो चाहता हूँ कि रिजल्ट हो आपका, आपका रिजल्ट हो गया और उस टाइम एक महीना पीछे चले जाएंगे तो आप फिर उसी शॉर्टकट के पीछे पड़ जाएंगे कि अच्छा खाली लूसेंट पढ़ लेते हैं, घटनाचक्र पढ़ लेते हैं, प्रैक्टिस सेट लगा लेते हैं। बाकी जो कोर चीज़ें हैं, जैसे अभी से आप शुरू करोगे तो एक ऐप बनते चले बनते चला जाएगा और आपको टाइम मिलेगा। इसीलिए कटअप के बारे में सोचना छोड़ दीजिए। नए साल को अच्छे से करना है। 2022 में कोई जॉब लीजिए, तीन चार पाँच जॉब आने वाले हैं और जॉब के साथ साथ जो हर साल आ जा रहा है वो है कोरोना। तो जॉब आपके जेब में आ जाए, कोरोना आप आपसे मतलब दूर रहे। कोरोना जो आ रहा है इससे एक बचने का एक ही तरीका है, सेफ रहने का सबसे बढ़िया तरीका है कि नौकरी लेके घर में रहिए, बड़ा बढ़िया लगेगा। ऐसे तो लोग सड़कों पे घूम ही रहे हैं और तीसरी लहर आने वाली भी है, जैसा आप लोगों को पता चल रहा होगा। लेकिन ये वाला कोई अपॉर्चुनिटी मतलब छोटा बड़ा नहीं है, इसको मत जाने दीजिए। दो हज़ार बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, हम लोग सत्रह वाले हैं, फिर उसके बाद अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, अब बाईस होने वाला है। आप लोग अगर सब ठीक रहा तो बाईस के लास्ट लास्ट तक सब कुछ क्लियर हो जाएगा, है ना। तो ये बाईस के लास्ट, अब जैसे कुछ लोग देखते हैं कम जाता है तो पूछते हैं कि भैया तेईस सौ वाला नेक्स्ट वैकेंसी कब आएगा, तो आएगा फिर नहीं पढ़ोगे भाई मेरे तो हालत वही रहेगी। हम लोग खुद नहीं पढ़ रहे हैं, कहाँ से मैं बीपीएससी निकाल पाऊँगा, कर पाऊँगा। जॉब वगैरह का ऐसा नेचर है, थोड़ा सा व्यस्तता ज़्यादा रहती है। लेकिन चलिए अभी एक ठीक ठाक रेपुटेशन का मतलब अभी बढ़िया जॉब है, बढ़िया क्या है बट काम चल रहा है, ठीक है। लेकिन आप लोगों को ये जॉब चाहिए तो पढ़ना, तो उसके लिए तो पढ़ना पड़ेगा ना। तो यही है, एक छोटा सा संदेश है कट ऑफ वगैरह के बारे में। अब बहुत हो गया, तीन दिन चार दिन हो गए, तो अब इससे निकलिए। जो स्टैंडर्ड बुक आपको लगता है दूसरे जगह से देखिए, आप एक लिस्ट बना लीजिए और चिपका लीजिए कि यही पढ़ना है। कोई भी बताए, मैं बताऊं, दूसरे बहुत अनुभवी लोग जो बताएं, वो कोई भी आप बताइए, एक चीज़ को लेके चलिए और एक रास्ते पे चलिए। नीलोत्पल मीणा हमारे सीनियर हैं जिन्होंने डार्क हॉर्स पुस्तक लिखी है, उन्होंने कहा है कि आप किसी भी रास्ते को पकड़ते हैं तो उस रास्ते में बिना सोचे समझे आगे बढ़ते जाइए, उस रास्ते के अब जहाँ पहुँचेंगे वहाँ जाके आप बनेंगे डार्क हॉर्स। एक अच्छी बड़ी अच्छी पुस्तक है, उसकी अंतिम लाइन है। तो आप यदि अपने रास्ते के और अपने जिस रास्ते पे जाना चाहते हैं उसका डार्क हॉर्स बन, बनना चाहते हैं तो बिना सोचे समझे आगे बढ़िए, ज़रूर कोई रास्ता मिलेगा। नए साल की शुभकामनाओं के साथ हमारे टीम ने, टीम की तरफ से भी और हम लोगों ने काफ़ी मेहनत की, आगे साल भी सब कुछ ठीक रहा तो हम लोग कुछ ना कुछ करते रहेंगे अपने जॉब और इन सब चीज़ से टाइम निकाल के। जय हिंद।